Hello everyone, welcome again to learn with Dhritiman. बहुत ही महत्वपूर्ण चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो में, जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रहेगी। तो यहाँ पर मैं आप लोगों के सामने जो है जो बात रखूँगी वो आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से संबंधित होगी। जिन बच्चों को समझ में नहीं आता है कौन-कौन से कागज़ जो हैं वो तैयार करने हैं जब उनका सिलेक्शन हो जाएगा, और क्या कमियाँ रहती हैं जिस वजह से दो गुना बच्चों को बुलाया जाता है और फिर एक गुना बच्चे ही रह जाते हैं। तो डॉक्यूमेंट में अगर कमी पाई जाती है तो बच्चों को जो है निकाल दिया जाता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय। तो क्या कमियाँ रहती हैं, यही बात हम करेंगे। देखिए, कुछ ही समय बाद जो है, यानी कुछ ही दिनों में जो है वो आपका reet लेवल वन का रिजल्ट आएगा पहले, फिर लेवल टू का आएगा एसएसटी वाले बच्चों का। तो फर्स्ट ग्रेड में जिनका सिलेक्शन हुआ है तो वो तो अपने डॉक्यूमेंट तैयार करने में लग ही गए हैं। reet की जहां हम बात करें तो अभी जो है आपको जितना भी समय मिल रहा है, जिनको हंड्रेड परसेंट लगता है हमारा सिलेक्शन होगा ही, तो वो अपने बिल्कुल तैयार कर लें। ज़्यादा समय नहीं है, बाद में हड़बड़ाहट में जो है वो गलतियां होने की संभावना हो जाती है। सबसे पहली बात मैं आप लोगों के दिमाग में जो है ये चीज़ पहले ही डाल दूंगी कि आप लोग जो हैं जब आप लोग अंतिम फॉर्म जो भरेंगे तो उसमें आपको ये देखना है कि जनरल टीचर का आपको भरना है या स्पेशल टीचर का। जनरल टीचर जो आप लोगों ने एग्ज़ाम दिया है, स्पेशल टीचर वो होते हैं जो दिव्यांगजन होते हैं, विशेष योग्यजन होते हैं, हैंडीकैप होते हैं, ठीक है। तो आपको जो है ये वाला नहीं भरना है, जो स्पेशल टीचर हैं केवल वही अपना इस कॉलम को भरेंगे, ठीक है। मैक्सिमम बच्चे जनरल टीचर का ही भरेंगे। दूसरा जो है सबसे ध्यान रखना है कि आपने लेवल वन का एग्ज़ाम दिया है या लेवल टू का, क्योंकि कई बार जो है गलतियां हो जाती हैं, जानबूझकर तो नहीं होती है लेकिन अनजाने में हो जाती है। बच्चे लेवल वन को भरने की बजाय लेवल टू जो है उसको फिल कर देते हैं, ठीक है। और बाद में जब आ, सोचते हैं कि अब जो है आ, कोई डेट आए जिसमें हमें संशोधन का मौका मिले, आपको संशोधन का मौका जो है वो नहीं मिलेगा। इसीलिए जो है मैं आपको बता रही हूँ बहुत ध्यान से भरना है। सबसे पहले जनरल टीचर वाले कॉलम को फिल करेंगे, उसके बाद लेवल वन और लेवल टू जो भी आपने एग्ज़ाम दिया है उसको फिल करना है। तीसरी बात यह है कि कैटेगरी, यदि आपने एग्ज़ाम में फॉर्म जब भरा था तो उसमें आपने कैटेगरी शो की है, तो अब जो है टाइम आ गया है कि आप कैटेगरी का जो फॉर्म, जो सर्टिफिकेट है उसको बनवा लें, ठीक है, उस डॉक्यूमेंट को तैयार करवा लें। समय रहते यदि आप करवा लेंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और इसी को ध्यान में रखकर कैटेगरी को फिल करना है। ऐसा नहीं करना है कि आप लोग जो है दूसरी कैटेगरी को बिलोंग कर रहे हैं और आपने किसी और को भर दिया, ऐसा नहीं करना है। अगर आपके पास कैटेगरी का कोई भी सर्टिफिकेट नहीं बन पाया, कुछ गलतियां रह गई, तो आप जनरल का ही भरेंगे।
चौथी बात यह है, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपने जो है बिल्कुल सही कॉलेज से की है, कोई फ़र्जी कॉलेज से तो नहीं की है। यदि फ़र्जी कॉलेज से की है तो आप जो है dv के समय आप बाहर कर दिए जाओगे, ठीक है। और अगर आपने rajasthan बोर्ड से टेंथ ट्वेल्थ की है तब कोई भी बात नहीं, आपको चिंता करने की ज़रूरत ही नहीं है। बीकानेर यूनिवर्सिटी से आपने जो है ग्रेजुएशन की है, ठीक है, किसी भी मान्यता प्राप्त जो यूजीसी से मान्यता प्राप्त आपने जो है बीएड, बीटीसी या बीएसटीसी कह सकते हैं, ये किया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं तो कई बार क्या होता है कि वो लोग जॉब कर रहे होते हैं और फ़र्जी कॉलेज से जो है बीएड कर लेते हैं, ठीक है, तो ऐसे बच्चों को बिल्कुल बाहर कर दिया ही जाता है। तभी जो है दो गुना बच्चों को बुलाया जाता है, क्योंकि कई जो है कमियां पाई जाती हैं। नेक्स्ट जो बात रहेगी वो आपके डॉक्यूमेंट में नाम से संबंधित, नाम में कोई मिस्टेक है, सरनेम नहीं लगा हुआ है या फिर स्पेलिंग ही गलत है, ठीक है। टेंथ की marksheet के हिसाब से ही हमें जो है बाकी डॉक्यूमेंट जो है वो तैयार करने हैं। हो सकता है बीएड की marksheet जो है वो उसमें जो है सरनेम नहीं लगा हुआ है, टेंथ की marksheet में लगा हुआ है, ठीक है, या सारे डॉक्यूमेंट सही हैं, केवल टेंथ की marksheet में स्पेलिंग में मिस्टेक हो गई है। क्योंकि पहले जो है वो बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जाता है, लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है हमें बाद में ध्यान में आता है कि हमारे इस कागज़ में कोई मिस्टेक हुई है और हम जो है उसको बिल्कुल भी सही कराने के बारे में नहीं सोचते हैं, ये सोचते हैं सिलेक्शन होगा जब देखा जाएगा। तो इसके दो तरीके होते हैं। एक तरीका तो ये होता है कि आप शपथ पत्र जो है लगाएंगे और उसमें बिल्कुल ये लिखेंगे कि मेरे जो है टेंथ की marksheet में जो है माता के नाम में या पिता के नाम में या खुद के नाम में ये मिस्टेक है जिसको मैं आगे जाके सुधरवा लूँगा, ठीक है, और ये मेरी जिम्मेदारी होगी। एक तो ये शपथ पत्र इस तरीके से जो है वो बन जाएगा। दूसरा क्या हो सकता है कारण, दूसरा ये हो सकता है यदि आपके पास समय है तो आप किसी भी लॉयर या वकील के पास जाएंगे तो वो आपको ये सलाह देगा कि आप लोग जो हैं एक गज़ट पास होता है, गज़ट नोटिस जो है जिसमें ये लिखा होता है, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूं, किसी की टेंथ की marksheet में भी मिस्टेक है, ट्वेल्थ की भी में मिस्टेक है, ग्रेजुएशन की भी मिस्टेक है और बीएड में बिल्कुल सही उसने लिखा है, ठीक है, उसका नाम बिल्कुल सही है। ऐसी condition में सारे डॉक्यूमेंट जो है वो एक साथ सही कराने के लिए यदि यूनिवर्सिटी के, कॉलेज के, स्कूल के चक्कर लगाएंगे काफ़ी समय निकल जाएगा। तो क्या करेंगे, लॉयर आपको ये सलाह देगा, वकील आपको ये सलाह देगा कि जो गज़ट पास होगा उसमें आप लोग जो हैं ये लिखेंगे कि मेरा नाम जो है इस वक्त ये है और मेरे जितने भी पहले के कागजात हैं उनमें भी मेरा नाम अब यही पढ़ा जाए, ठीक है, और जिसके लिए मैं जिम्मेदार हूँ, और अब जितने भी कागजात मेरे बनेंगे वो मेरे इसी नाम से बनेंगे और मुझे भविष्य में इसी नाम से पुकारा जाएगा, या मेरी माता को, मेरे पिता को जो है इसी नाम से बुलाया जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से जो है एक नोटिस टाइप में जो है वो लिखा होता है, जिसको आपको जो वकील होगा वो आपसे जो है वो पाँच छः जितने भी रुपए जो है वो आपसे मांग रहा है तो आपको देने पड़ेंगे, क्योंकि आपके भविष्य का सवाल है, आपकी नौकरी का सवाल है, आपको पता है आपका सिलेक्शन हो ही रहा है, तो आप जो है वो पैसे दे देंगे। ठीक है, दूसरी condition ये रहती है। तब आपको किसी भी कागजात में छेड़खानी करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जहाँ कहीं भी आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे वहाँ आप इस तरीके का जो गज़ट नोटिस है वो आप लोग दिखा देंगे, तो बिल्कुल इससे ये प्रूफ हो जाएगा कि पहले आपका नाम जो है ये रहा है, वर्तमान में आप जो है इस नाम से जाने जा रहे हो, या आपके पिता जो है पहले इस नाम से थे, उनका सरनेम नहीं था, वर्तमान में आपका जो है नाम ये है, और अब जितने भी आगे के कागजात होंगे उनमें आप जो है इनको यही पढ़ा जाए। ठीक है, मान लीजिए रवि शर्मा जो है नाम है इस वक्त, आधार कार्ड में भी नाम वही है, बीएड की marksheet में भी यही है, और टेंथ की marksheet में या ट्वेल्थ की marksheet में, ग्रेजुएशन की marksheet में केवल रवि था। तो उस गज़ट में ये लिख जो है शो होगा कि पहले जो है आपका नाम केवल रवि था, वर्तमान में आप रवि शर्मा के नाम से जाने जा रहे हो और भविष्य में भी आप इसी नाम से जाने जाओगे। तो आपको किसी भी कागजात में जो है छेड़खानी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपके एज it is वो सभी काम आएंगे और ये गवर्नमेंट की तरफ से ही रहता है, तो कोई भी समस्या नहीं आएगी, बिल्कुल निश्चिंत रहें। कई बच्चे ऐसा सोचते हैं कि हमारे पैसे भी खर्च हो जाएंगे, ऐसा थोड़े ना होता है, marksheet में तो गलत है तो गलत है। नहीं, क्योंकि कई बच्चे जो होते हैं जिनकी marksheet जो है पंद्रह बीस साल पुरानी होगी, ठीक है, अब जो है रूल यूनिवर्सिटी में भी थोड़ा सा चेंज हो चुके हैं, तो इतने लंबे टाइम पहले की जो बात होती है उसके लिए ये प्रोसीजर बिल्कुल सही रहता है। इतने सारे डॉक्यूमेंट सही कराने की बजाय ये प्रोसीजर बिल्कुल सही है। ठीक है, और दूसरी बात जो मैंने आपको पहले बताई कि जब dv होगा आपका तो आप लोग जो है वहाँ पर शपथ पत्र लगा देंगे। जितने भी कागज़ों में प्रॉब्लम है उतनी ही जो है वो आप लोगों को शपथ पत्र लगाना है कि मेरी इस marksheet में जो है ये प्रॉब्लम है, मैं इसको सही करवा लूँगा, ठीक है, ये पूर्णतः मेरी जिम्मेदारी है, इस तरीके का होता है। तो ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। नाम से संबंधित अगर कोई भी मिस्टेक आपकी marksheet में है तो बिल्कुल भी आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय बाहर नहीं किया जाता है।
आपको किन कारणों से किया जाता है? पहली बात, आप लोग जो है वो कैटेगरी जो है वो गलत भर देते हैं, तब आपको बाहर किया जाएगा। दूसरी बात, आप लोग जानबूझकर अगर कोई गलत सूचना दे रहे हैं तो गलत होगा ये। तीसरी बात, आपने किसी फर्जी कॉलेज से अगर डिग्री हासिल की है तो आप बाहर हो जाओगे। इसके अलावा कोई भी रीज़न नहीं रहता है, आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बहुत ही अच्छे तरीके से हो जाएंगे और आप लोगों को नौकरी भी मिल जाएगी। डरने की या घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है कि कैसे जो है वो आप लोगों का dv होगा, ठीक है। बिल्कुल बहुत ही आसान होता है। जैसे आप लोगों ने एग्ज़ाम दिया है उसमें जितनी घबराहट होती है, यहाँ पर आप लोगों को घबराने की ज़रूरत ही नहीं है। यदि आपके कागज़ बिल्कुल सही हैं तो बिल्कुल नहीं घबराना है। यदि नाम में मिस्टेक हो रही है तो भी नहीं घबराना है। हाँ, अगर आपने फ़र्जी कॉलेज से किया है तो आप लोगों को बिल्कुल घबराने की ज़रूरत है। ऐसी condition में जो है नौकरी नहीं मिल पाती है। कई स्टूडेंट जो होते हैं वो जॉब करते हुए किसी भी कॉलेज से जो है कर लेते हैं और उनको ये नहीं मालूम होता है कि उनका भविष्य जो है वो ख़राब हो जाएगा, पैसे भी ख़राब हो जाएंगे। अगर आपने अदर स्टेट से जो है डिग्री हासिल की है, यूजीसी से मान्यता प्राप्त रहा है वो यूनिवर्सिटी कॉलेज, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपने जम्मू कश्मीर से किया हो चाहे बिहार से किया हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बस आपका फ़र्जी कॉलेज से डिग्री नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, पॉजिटिव रहें, सबका सिलेक्शन होगा। जिन बच्चों ने मेहनत की है वो सभी लोग जो है सिलेक्ट होंगे और जॉब भी मिलेगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और कोई भी ज़रूरी सूचना होगी तो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी। Thank you.